हेलो प्रेंट्स अगर हम बात करें एक्सेस की तो रनिंग सबसे बेश्ट एक्सेसाइज है क्योंकि दूसरी जितनी भी एक्सेसाइज है वो बोड़ी के फिक्स पार्ट को मजबूत बनाती है जैसे आप उसबस करते हैं तो यह सिर्फ छाती और कंदों पर ही वर्क करती है लैग एक्सेसाइज की बात करें तो यह भी सिर्फ लैग मसल्स को ही टार्गेट करती है लेकिन रनिंग की बात करें तो यह एक ऐसी एक्सेसाइज है जो फुल बोड़ी वर्काउट है शरीर तुस्त दुरुस्त और फृतिला हो जाता है तो फ्रेंड्स रनिंग के इतने फाइदे जानने के बाद आपको दौर्णा जरूर शुरू करना चाहिए अगर किसी कारण आप दौर नहीं पाते तो आप तेज चलकर भी दौर्णा से फाइदे उठा सकते हैं तेज चल पैदल चलने का सबसे बड़ा फायदा होता है तेज दिमाग के रूप में एक सर्वे के नूसा रोजना पैदल चलने वालों लोग जदा भुद्धिमान होते हैं उनके मुकाबले जो पैदल चलते ही नहीं या बहुत कम चलते हैं विशेशक्यों के मुताबिक रोजना एक गंटे पैदल चलने वालों का दिमाग कई अधिक तेज होता है और वे दिमाग की एक आम बिमारी डिप्रेशन से बचे रहते हैं परती दिन आदे गंटे तक तेज गती से चलकर रिद्धे को फिट रखा जा सकता है रोजना तेज चलने से बॉड़ी में एनर्जी रहती है जो रोजना तेज गती से पैदल चलते हैं उनकी लाइफ ज़्यादा होती है उन लोगों के मुकाबले जो पैदल नहीं चलते यानि की तेज गती से चलना मतलब मृत्यूदर को कम करना महलाओ के लिए परती दिन तेज गती से पैदल चलना काफी फाइदे मन दोता है जो मह बोड़ी का 5% तक वेट कम किया जा सकता है रोजाना एक गंटा पैदल चलने से दिमाग की नस्व में रक्त परवास उचारू रहता है जिससे बेंड इस्टो का खत्रा 40% तक कम हो जाता है तो फ्रेंड्स तेज गती से पैदल चलने के फायदे जानने के बाद प्रति दिन 30 मि हम भी आई उपाई है निच्चित रूप से 100% नाव ओके फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें ठैक्स वर वाचिंग माई वीडियो हैव आई नाइस डे थैंक यू